हाँ जी नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर आज आप सभी students में से काफ़ी सारे students का एग्ज़ाम था, क्योंकि Commerce का एक ऐसा एग्ज़ाम होता है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो बैठते हैं। तो ऐसे में आज का ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए है। यहाँ पर मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चंस लेकर आया हूँ जिसके आंसर भी यहाँ पर मैं आपके साथ में डिस्कस करूँगा, साथ ही साथ आप सभी को इंपॉर्टेंट गाइडेंस भी दूंगा। तो इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा देखिएगा, चाहो तो डेढ़ गुना स्पीड पर देख लेना, पर वीडियो को पूरा देखना है। आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी काम है, वो ये कि चैनल को आप सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर भी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लेकर आऊँगा। और साथ ही साथ उससे भी इंपॉर्टेंट काम है A.B Guruji एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखने का। ये काम जरूर कर लेना, क्योंकि आने वाले समय के अंदर और भी क्वेश्चन जैसे मिलेंगे तो वो सब के सब हम डिस्कस करेंगे और एप्लीकेशन के माध्यम से आप तक नोटिफिकेशन भी पहुँच जाएगा। ठीक है, तो चलिए जी, यहाँ पर आज एग्ज़ाम था आप सभी का सात दिसंबर को। सो सात दिसंबर में पहले मैं डिस्कशन कर लेता हूँ डियर Paper-1 के क्वेश्चंस की। Paper-1 के अंदर एक तो नंबर सीरीज का इजी सा क्वेश्चन आया था हमारे पास में, जैसा यहाँ पर पता लगा है वो इस तरीके से क्वेश्चन था। अगर इसमें थोड़ी बहुत भी त्रुटि हो तो आप बता दीजिएगा कमेंट करके। यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन था एग्जैक्टली, यहाँ पर डिफरेंस आपको पता लगा है, दो का डिफरेंस, फिर चार का डिफरेंस है, फिर आठ का डिफरेंस है, फिर सोलह का डिफरेंस है। तो अगला डिफरेंस बत्तीस का आएगा और बत्तीस इसके अंदर जोड़ दोगे तो आप सिक्सटी थ्री आंसर आएगा। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन यहाँ पर नंबर सीरीज का रखा गया। उसके बाद में आपसे बात की जाए आ डी आई की, तो डी आई डियर यहाँ पर इस बार मुश्किल लेवल का रखा गया था। कैलकुलेशन जो है वो बड़ी लेंदी यहाँ पर बैठ रही थी। वैसे देखा जाए तो मुश्किल नहीं था, बट यहाँ पर क्या था कि कैलकुलेशन थोड़ी सी लेंदी थी। परसेंटेज की कैलकुलेशन करनी थी आपको, पहले इस कॉलम की कैलकुलेशन करोगे, फिर इस कॉलम की करोगे, फिर इनका माइनस करोगे और उसके बाद में जाके आपका सवाल जो है वो हो पा रहा था। तो कैलकुलेशन लेंदी थी, मुश्किल वाली लेवल के अंदर इसको मैं रखूँगा क्योंकि आमतौर पर ऐसा क्वेश्चन आता नहीं है। और अगर बात की जाए आरसी की, तो डियर ये इतना आसान इस बार दे दिया, इतना आसान इस बार दे दिया, मतलब आप ये मान लो कि अगर आप सच्चे भारतीय हो तो आपने इस आरसी के बारे में पहले से सुना होगा। जी हाँ, हमारा जो चंद्रयान मिशन था अभी पिछले दिनों कंप्लीट हुआ, दक्षिणी ध्रुव पर भारत ने अपने प्रज्ञान रोवर को यहाँ पर उतारा। तो यहाँ पर उसी के बारे में वो आर्टिकल था, और आर्टिकल बोले तो आरसी रीडिंग कंप्रीहेंशन का क्वेश्चन, और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर थे। मोदी जी ने क्या बोला, इसरो के प्रमुख ने क्या बोला, वो बहुत ही आसान भाषा में आरसी में दे रखा था, ज़्यादा लेंदी भी नहीं था, बहुत कम लाइनें थी और क्वेश्चन भी बहुत ईजी थे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि पाँच के पाँच क्वेश्चन उसमें आपके सही हो जाएंगे। इसरो के प्रमुख ने क्या बोला था, और इसी तरीके से और अन्य क्वेश्चन थे कि दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला कौन सा देश बना, ये अचीवमेंट पाने के बाद में भारत को क्या-क्या फ़ायदे यहाँ पर हुए। इस तरीके से बहुत ही बेसिक बेसिक से क्वेश्चन थे जो सारे के सारे आपको वहाँ पर देखने को मिल रहे थे। उसके बाद में एक क्वेश्चन जो पिछले दिनों मैंने आपको करवाया था कि यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन की तर्ज पर कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी जो है वो इस्टेब्लिश की गई है, तो आप सभी को मैंने पहले ही बता रखा था। कलकत्ता हो गई, कलकत्ता यूनिवर्सिटी जो पहले के समय में कलकत्ता नाम होता था इसलिए, बॉम्बे यूनिवर्सिटी और यहाँ पर हमारे पास में है मद्रास। <clears throat> ठीक है, तो ये एज इट इज़ आपको देखने को मिलता था। पांच ऑप्शन थे, उसमें से आपको छांटने थे, तो ये तीन अपने पास में आंसर में आ रहे थे, मेरे ख्याल ए बी सी में ही दे रखे होंगे। उसके बाद में यहाँ पर अपने आगे की ओर बढ़ते हैं तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था कि both the statement can't be false. तो both the statement, both statements can't be false but can be true dear.
उसमें थोड़ा सा नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ
तो कैन बी ट्रू वाला कौन सा होता है?
तो इस शेड्यूल के अंदर आप
कैन बी ट्रू, ये करेक्टरिस्टिक्स किसकी होती है? आप जानते हैं स्क्वायर ऑफ अपोजिशन में नीचे की ओर जो रिलेशन होते हैं उसकी करेक्टरिस्टिक्स ही होती है, यानी कि यहाँ पर हमारे पास में सम और सम नोट वाले आते हैं।
तेरह तो आप ये उसके बाद में सोलह इसके बीच में
अच्छी बात यह है कि जो इन्होंने ऑप्शंस दिए थे, मतलब, some apes are monkeys, some monkeys are apes, इस तरीके से दे रखे थे और वहाँ पर आसानी से पहचान में आ सकते थे।
तो आप मान के चलिए
इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। एक तो ये क्वेश्चन था जिसमें अपनों ने कॉन्ट्रेरी या सॉरी सब कॉन्ट्रेरी को यहाँ पर आंसर करके आना था, और एक और यहाँ पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारे पास में पूछा हुआ था कि which of the following statement are match with the some ape are monkeys, ठीक है ना, सम ऐप आर मंकी, इससे रिलेटेड जो है वो बाकी स्टेटमेंट्स की आपको पहचान करनी थी।
तो आगे इससे पिछला तो ये एक important वीडियो थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी
और मैंने आपको बताया था कि नॉन से नोट को, नेगेटिव से नेगेटिव को काट के आप स्टेटमेंट को आराम से बना सकते थे और एग्जाम के अंदर बिल्कुल हूबहू वैसा का वैसा क्वेश्चन देखने को मिला था।
उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो
तो जब नॉन से नोट को काट देते थे तो आपके लिए स्टेटमेंट को पढ़ना और समझना आसान हो गया था। तो इस तरीके से आप इसका आंसर कर सकते थे।
लेक्चर।
बहुत ही आसान क्वेश्चन यहाँ पर रखा गया था। एक क्वेश्चन यहाँ पर कंपाउंड इंटरेस्ट का पूछा गया था डियर, बहुत ही ईजी क्वेश्चन, मतलब आप ये मान लो कि कंपाउंड इंटरेस्ट था तो हो सकता है स्टूडेंट के पसीने छूट जाएं, पर थोड़ा सा कंसंट्रेशन के साथ में अगर वो देखता है तो उसको पता लगता है कि ये बड़ा ईजी था।
इस वीडियो को देखने के लिए सभी का जय हिंद।
दस हज़ार रुपये का प्रिंसिपल था और हाफ ईयरली, और यहाँ पर इंटरेस्ट की रेट थी आठ परसेंट की, और हाफ ईयरली ये कंपाउंड हो रहा था। हाफ ईयरली कंपाउंड का मतलब हो गया आधे साल के बाद में देखा जाएगा कि कितना इंटरेस्ट बन गया, वो इंटरेस्ट क्रेडिट कर दिया जाता था। और डेढ़ साल का आपसे बेसिकली पूछ रखा था। तो अगर मैंने आपको कैलकुलेशन का सिंपल सा तरीका बताया था, आप ये मान के चलो कि आपको सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट करना, तो सिंपल इंटरेस्ट के लिए आठ परसेंट के हिसाब से आप करते हो तो एक साल का कितना हो गया आठ सौ रुपया, आधे साल का चार सौ रुपया, तो चार सौ, चार सौ और चार सौ, डेढ़ साल बाद ये चार सौ तो मिलेंगे, तो बारह सौ रुपये तो सीधे सीधे हो ही गए ना। अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट जुड़ेगा, इस चार सौ पे जुड़ेगा, फिर आठ सौ पर जुड़ेगा, छः छः महीने होगा, वो कितना कुछ बन जाएगा। तो आपके लिए क्या, क्या आंसर आएगा, बारह सौ तो मोटे तौर पर आ गया, तो दस हज़ार और बारह सौ आप जोड़ देते तो ग्यारह हज़ार दो सौ, और आगे की ओर थोड़ा मोटा इंटरेस्ट और जुड़ जाएगा, तो ये आपके पास में आंसर आएगा जो मैं आपको बताता हूँ ग्यारह हज़ार दो सौ अड़तालीस।
तो ये ऑप्शन आपको दे रखा था और एक ही ऑप्शन था 248 के आसपास, बाकी सारे के सारे 300 500 कुछ दे रखे होंगे। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन यहाँ पर रखा गया था और पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत भी नहीं थी, आराम से स्टूडेंट जो है वो ज़्यादा कैलकुलेशन किए बिना आंसर दे सकता था। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ कि इस बार एग्जाम के अंदर फुल फॉर्म का क्वेश्चन ही नहीं आया डियर। फुल फॉर्म का क्वेश्चन आमतौर पे आता है और एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिलता है, लेकिन इस बार फुल फॉर्म का क्वेश्चन आया ही नहीं। और Paper-1 जो है वो निहायती ईजी यहाँ पर रिस्पॉन्स में देखने को मिल रहा है, निहायती ईजी अपने इसको कह सकते हैं। Paper-2 के लिए तो वही मॉडरेट लेवल रखा गया था, Paper-2 निहायती ईजी था, अगर शिद्दत के साथ में स्टूडेंट ने तैयारी की है तो 40 से 45 क्वेश्चन कहीं पर भी नहीं गए। आपका क्या व्यू है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। अब मैं आपके साथ में बात कर लेता हूँ डियर Paper-2 की। <clears throat> Paper-2 के क्वेश्चंस की डिस्कशन कर लेता हूँ डियर। आने वाले समय के अंदर और भी क्वेश्चन मिलेंगे, ऐसा मैं सोचना कि इतने क्वेश्चन थे क्या। आने वाले समय के अंदर जैसे जैसे पुख्ता होती जाती है चीज़ें वैसे मैं आपके साथ में डिस्कस करूँगा। एक तो वही वाला सिंपल क्वेश्चन था आपके पास में, अलग-अलग जो राउंड होते हैं जैसे यूरुग्वे राउंड हो गया, जिनेवा हो गया, टोक्यो हो गया, दोहा हो गया, कनाडा हो गया, ये सारे के सारों के ईयर्स आपसे पूछ रखे थे। तो आप सभी जानते हैं सबसे पहले हमारे पास में जिनेवा वाला था 1947 के अंदर, फिर एक 1956 के अंदर भी हुई थी, फिर कैनेडी वाली हमारे पास में 1964 के अंदर, फिर टोक्यो वाले 1973 के अंदर, उसके बाद में हमारे पास में, अ, यूरुग्वे वाला था, यूरुग्वे 1986, दोहा वाला 2001। तो आपको मैंने ईयर्स बता दिए हैं, अगर आपको याद है क्वेश्चन किस तरीके से कौन-कौन से थे तो वो सीक्वेंस यहाँ पर आप यहाँ पर लिख सकते थे। एक क्वेश्चन हमारे पास में था N P C, N C P I का, National Payment Corporation of India, N P C I यहाँ पर होगा। इसने, अ, किसको बनाया है? तो एक तो ऑप्शन आपके पास में तो फ़ोन पे था, फ़ोन पे तो आप जानते हैं वो तो अश्नीर ग्रोवर उनका है, और सॉरी फ़ोन पे नहीं भारत पे, भारत पे ऑप्शन था, एक पेटीएम ऑप्शन था। इन दोनों से लेना देना नहीं है। तो N C, N P C I ने क्या कौन सा बताया था? रुपे बनाया था डियर। तो रुपे वाला यहाँ पर जो है अगर चौ-, चौथे नंबर पे दे रखा था वो रुपे, रुपे उस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर आना था। एक यहाँ पर पति और पत्नी की इनकम दे रखी थी, पति को बीस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी कहीं से प्राप्त हो रही थी और एक कुछ बिजनेस उसका था, उसमें इनकम मेरे ख्याल से उसकी, अम, कोई छः लाख या कुछ दिखा रखी थी, और पत्नी की इनकम तीन लाख रुपए अलग से बता रखी थी। तो एंड में पूछ रखा था कि फाइनेंशियल ईयर के लिए इनकम बता दो कौन सी हो जाएगी। तो बेसिक सी बात है कि पति की इनकम में दो लाख रुपए चालीस, दो लाख चालीस हज़ार, बीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से बारह महीनों का दो लाख चालीस हज़ार ये हो गया। और यहाँ पर कोई बिजनेस की इनकम बता रखी थी, शायद चार लाख बता रखी थी, पता नहीं छः लाख बता रखी थी। इन दोनों को तो जोड़ना था और पत्नी की इनकम तो तीन लाख की तीन लाख है ही। तो बहुत ही बेसिक लेवल का क्वेश्चन दे रखा था, बस एग्जाम के अंदर लैंग्वेज थोड़ी सी फंसाने वाली थी। उम्मीद करता हूँ आपको याद आ गया होगा। एक सेक्शन 16 वाला डियर, ये क्वेश्चन तो ना मेरे ख्याल से अभी जो 2022 में एग्जाम हुआ था ना उसमें भी पूछा था, सेक्शन 16 सेकंड का डियर। इसमें क्या होता है वो आपको बताता है कि आपको यहाँ पर एंटरटेनमेंट अलाउंस की कितनी छूट मिलेगी, खास तौर पे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ही मिलती है वो। तो वहाँ पर आपके लिए ऑप्शन रखा हुआ था 1/5 of the salary and 5000 whichever is less, और 5000 विच एवर इज लेस।
और अन्य ऑप्शन भी यहाँ पर थे, लेकिन दो ऑप्शन है जो सबसे ज़्यादा खास तौर पे आपको ध्यान रखना है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर था one fifth of the basic salary, basic salary डाल रखा था और ये पाँच हज़ार वाली बात एज इट इज थी। बाकी दो ऑप्शन तो देखते ही अपने नकार सकते थे। इनमें कंफ्यूजन यहाँ पर स्टूडेंट्स को हो सकती थी, तो आंसर बताता हूँ, ये वाला आएगा dear, one fifth of the salary, basic का कोई लेना देना नहीं है, अलाउंस वगैरह एग्जिट है इससे। तो ये हमारे पास में आंसर आना था सेक्शन सिक्सटीन टू। आमतौर पे सेक्शन सिक्सटीन आई ए के बारे में तो मैं बताता हूँ, हालांकि ये वन ए होता है पर आई ए बोलता हूँ इसको मैं। ये वाला आपके लिए सबसे खास होता है जो आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन की बात करता है, बट ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर दो बार एग्जाम में आया हुआ है, 2022 में भी आया और 2023 में, देखो दिसंबर में भी ये पूछ लिया आपसे। एक मैचिंग वाला क्वेश्चन था, उसमें हेनरी फ्योल के सिद्धांत आपको अगर पता थे, हेनरी फ्योल का मतलब हो गया उसने वहां पर ऑप्शन में दे रखे थे authority and responsibility, unity of command करके, तो वो अगर एक भी आप हेनरी फ्योल वाला भी मैच कर लेते तो नीचे ऑप्शन में सिर्फ एक ही था जो हेनरी फ्योल का उससे मैच कर रहा था, तो आप इस तरीके से आंसर तक पहुंच सकते थे। उम्मीद करता हूं आपको याद आ गया होगा वो क्वेश्चन। एडवांस टैक्स वाले आपसे सेक्शन 207 से लेकर 211 तक यहाँ पर पूछ रखे थे डियर। आसान क्वेश्चन था, इसमें भी पूछ नहीं, मैंने जब क्लासेस करवाई थी उसके अंदर डिस्कशन किए हुए इसके बारे में। Liability of payment of advance tax यहाँ पर हमारे पास में 207 बात करता है, ठीक है ना, liability of payment of advance tax. 208 हमारे पास में condition of liability of pay advance tax, ठीक है ना, कंडीशंस की बात करता है। 209 हमारे पास में कंप्यूटेशन की बात करता है, कंप्यूटेशन ऑफ एडवांस टैक्स। और 211 हमारे पास में ड्यू डेट्स की बात करता है डियर। तो ये सीक्वेंस में बेसिकली आपको लगाने थे 207 से 211 तक के सेक्शन। ड्यू डेट्स वाला सबसे लास्ट में यहाँ पर आना था और सबसे पहले liability of payment of advance tax यहाँ पर आना था। उसके बाद में असेट परचेज की है, शायद व्हीकल था या क्या था, उसमें पूछ रखा था टीडीएस या टीसीएस कब एप्लीकेबल होगा, वहां पर था 10 लाख से ऊपर की परचेज पर यहाँ पर जो है वो टीसीएस एप्लीकेबल यहाँ पर हो जाता है। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो अभी तक यहाँ पर सामने आए हैं, पुख्ता तौर पर डिस्कशन की जा सकती थी। आने वाले समय के अंदर और भी क्वेश्चंस आएंगे और वो आप तक पहुँच के इसके लिए जरूरी है आप A.B Guruji एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें डियर, ठीक है ना। आपको जो भी क्वेश्चंस याद हैं वो आप हमें एप्लीकेशन पर भेज सकते हैं और चाहें तो हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, इक्यासी एक सौ चौवालीस छिहत्तर तीन सौ दस डियर, ठीक है ना। ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पर आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। याद रखना व्हाट्सअप ही करना है, कॉल वगैरह यहाँ पर नहीं लग पाएगी आपकी, सिर्फ व्हाट्सअप ही आप ऐसा कर कर रख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो सम, वीडियो पसंद आई होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके रखिएगा और कोशिश करूँगा रात को नौ बजे भी आपके लिए लाइव सेशन लेकर आऊँ। थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का प्रॉब्लम चल रहा है, आप सभी जानते हैं कंस्ट्रक्शन का काम, इस वजह से आ, मैं बड़े बोर्ड के ऊपर क्लास ये नहीं लगा पाया, पर रात को नौ बजे कोशिश करूँगा लगा पाऊँ। चलिए जी, ऑल द बेस्ट.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए A.B Guruji को और करें अपने UGC NET paper one paper two commerce का सपना साकार। Download the app now.